कांग्रेस की bharat jodo yatra तमिलनाडु, केरल से होते हुए Karnataka पहुंच चुकी है। चार और पांच अक्टूबर को bharat jodo yatra को रामनवमी और दशहरे के त्योहार की वजह से रोका गया था। दो दिन बाद आज उनतीसवें दिन की यात्रा मांड्या जिले से शुरू हुई। Rahul Gandhi के नेतृत्व में निकल रही यात्रा को Karnataka में जबरदस्त समर्थन मिल रहा है। इस बीच Rahul Gandhi ने BJP पर बड़ा हमला बोला है। तो क्या कहा है Rahul Gandhi ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष sonia gandhi ने bharat jodo yatra शुरू होने के करीब एक महीने बाद इसमें हिस्सा लिया है। Rahul Gandhi के नेतृत्व में हो रही ये पदयात्रा नौमी और दशहरे की वजह से चार और पांच अक्टूबर को रुकी हुई थी। आपको बता दें कि तमिलनाडु के कन्याकुमारी से सात सितंबर से bharat jodo yatra की शुरुआत हुई थी। कांग्रेस की bharat jodo yatra केरल के बाद Karnataka में चल रही है। Karnataka के मांड्या जिले में आज sonia gandhi bharat jodo yatra में शामिल हुई। Rahul Gandhi के नेतृत्व में आज एक बार फिर यात्रा की शुरुआत हुई और इस मौके पर Rahul Gandhi ने BJP को निशाने पर लिया। आज उन्होंने कहा कि Karnataka में हिन्दुस्तान की सबसे भ्रष्ट सरकार है। यह हर चीज में चालीस फीसदी कमीशन लेती है। किसानों से, मजदूरों से चालीस फीसदी कमीशन लेने वाली सरकार है। Rahul Gandhi यही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि कॉन्ट्रैक्टर ने चिट्ठी लिखी कि भ्रष्टाचार चल रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री ने कोई एक्शन नहीं लिया। इस यात्रा का लक्ष्य है पूरे हिंदुस्तान में चल रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ना। ये यात्रा कन्याकुमारी से कश्मीर तक जाएगी और इस यात्रा में मेरे साथ चलने वाले हर शख्स का मैं स्वागत करता हूं और धन्यवाद करता हूं। कांग्रेस की bharat jodo yatra आज दो दिन के अवकाश के बाद मांड्या से शुरू हुई। अपनी यात्रा के Karnataka पड़ाव में Rahul Gandhi काफी आक्रामक हैं। Rahul के इस अंदाज से BJP में हलचल तेज है। इस बीच कांग्रेस सांसद जयराम रमेश ने भी BJP की हार का दावा किया है। उन्होंने कहा कि Karnataka में BJP शासित राज्य में हमें जो प्रतिक्रिया मिली है उससे पता चलता है कि अगले चुनाव में BJP के पतन की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। Karnataka कांग्रेस अध्यक्ष और राज्य के पूर्व मंत्री डीके शिवकुमार ने कहा कि दशहरे के बाद अब राज्य में कांग्रेस की जीत होगी। उन्होंने कहा कि हम राज्य में सत्ता में आ रहे हैं और BJP की दुकान बंद होने वाली है। हमें गर्व है कि sonia gandhi राज्य की सड़कों पर उतरी हैं। DB live ki report.